Hello and welcome to viknotech, मैं हूं विक्रम। आ, हमारे चैनल पे एक Samsung Kids Mode के बारे में ऑलरेडी एक शॉर्ट वीडियो है जिसको कि आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है और बहुत लाइक भी किया है। सो I thought कि आज एक थोड़ा सा एक उसका लॉन्ग वर्जन मैं प्रेजेंट करूंगा आप लोगों के लिए, सो uh, दैट आप लोगों को थोड़ा डिटेल में सेटिंग्स पता चल सके और Samsung Kids Mode के और जो एडवांस फीचर्स हैं, ऐप्स को ऐड डिलीट कैसे करते हैं और ऐप्स के टाइमर कैसे लगाते हैं, ये सब भी हम डिस्कस कर सकते हैं। सो, आज चलिए शुरू करते हैं। Samsung Kids Mode को एक्सेस करने के लिए जैसा कि आप पहले जानते हैं कि आप जो है क्विक टॉगल्स मेन्यू में से भी Samsung Kids को ऑफ कर सकते हैं, या फिर अगर आपने ऑलरेडी शॉर्टकट बना रखा है अपने होम स्क्रीन पर तो Samsung Kids को आप होम स्क्रीन से भी एक्सेस कर सकते हैं। और Samsung Kids Mode जो है वो आपका Samsung के टैबलेट्स और फ़ोन्स दोनों में ही अवेलेबल होता है। आज हमारे पास है क्या Samsung का Galaxy Tab A seven. So इसमें हम ट्राई करेंगे Samsung Kids Mode. सो सबसे पहले Samsung Kids Mode को ओपन करते हैं तो आप देखेंगे Samsung Kids Mode का ये जो लैंडिंग पेज है वो आपके सामने है। अब इसमें कुछ बाय डिफ़ॉल्ट ऐप्स हैं और कुछ ऐप्स जो हैं ये मैंने ऐड कर रखी हैं अपने Kids के लिए। नाउ अब देखते हैं इसमें क्या क्या ऑप्शंस हमें मिलते हैं। सो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें आपको जो है ये होम स्क्रीन आप Kids Mode की कह सकते हैं। तो इस पे से अगर आपको होम स्क्रीन पे जाना है या वापस अपने डिफ़ॉल्ट फ़ोन या टैब की स्क्रीन पे जाना है तो उसके लिए आपको पासवर्ड की और पिन की ज़रूरत या फिर पिन की ज़रूरत रहेगी जो आपने पहले ऑलरेडी सेट करके रखा होगा। सो इस केस में हमने सेट कर रखा है इसको ज़ीरो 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 ज़ीरो। तो इस तरह से आप वापस होम स्क्रीन पर जा सकते हैं। सो आइए एक बार फिर से इसको ओपन करते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको एक थ्री डॉट्स एक मेन्यू यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है राइट हैंड साइड में। मैं थोड़ा सा इसको जूम करने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा पास जाके, और यहाँ पे आप ऑप्शंस देख रहे हैं। तो आइए एक इन ऑप्शंस को बारी बारी एक्सप्लोर करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन जो है वो है चेंज वॉलपेपर का ऑप्शन। तो चेंज वॉलपेपर में बेसिकली आप वॉलपेपर के जो डिफ़ॉल्ट कलर्स हैं, बैकग्राउंड कलर्स हैं अपने Kids की प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग वो आप चेंज कर सकते हैं। और आपको माई गैलरी से कोई स्पेसिफिक इमेज अगर आपको एज अ वॉलपेपर सेट करनी है वो भी आप इसमें से कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है parental controls का। इसमें जाकर जो है आपको अगेन सबसे पहले तो पासवर्ड अपने पिन की ज़रूरत होगी, तो आप अपना पिन एक बार एंटर करेंगे। इसमें आप देख पाएंगे कि जो आपके किड है वो कितनी देर जो है उसने कौन कौन सी ऐप्स को कितनी कितनी देर एक्सेस किया है और टोटल screentime जो है वो पर डे का आपका कितना है। आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे आप बेड टाइम <clears throat> को सेट कर सकते हैं जिससे कि आपका जो स्पेसिफिक उसी टाइम तक जो है वो Kids Mode का एक्सेस रहेगा। इसमें अगर आप ऐप्स का ऑप्शन देखते हैं तो यहाँ पे अगर आप ऐप्स देखेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट जो ऐप्स हैं और जो हमने ऐड कर रखी हैं वो यहाँ पे अगर दिख रही हैं। इसी स्क्रीन से हम जो है ऐप्स को ऐड और डिलीट कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मेरे टैब में जो है Samsung का इस जो टैब ए सेवन है इसमें यूट्यूब Kids की ऐप है और एक और गेम है जो कि फॉर एग्जांपल मैं अपने किड के लिए एनेबल करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं एक ये प्लस साइन पे यहाँ पे क्लिक करूँगा। इसमें से लिस्ट ऑफ ऐप में ऐप्स में से जो है मैं फॉर एग्जांपल यूट्यूब Kids और एक गेम जो है माई टॉकिंग टॉम टू, इन दोनों को मैं ऐड कर देता हूँ। तो <clears throat> जैसे ही आप इनको ऐड करेंगे आप देखेंगे कि ये Kids Mode के होम स्क्रीन पर अपीयर होना स्टार्ट हो जाएंगे। इसको आप सिंपली सेव करेंगे तो चेंजेस ये आपके सेव हो जाएंगे। और भी आपको कई ऑप्शंस हैं जो सेट कर सकते हैं, जैसे कि for example allowed apps after time limit. So अगर फॉर एग्जांपल आपने अगर पर्टिकुलर एक टाइम लिमिट एक सेट कर रखी है और screentime फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन आवर फिफ्टी वन मिनट्स है। सो, यहाँ पर अगर screentime सबसे पहले चलिए देखते हैं, अगर चेंज करना है, अगर पर डे आप चाहते हैं कि सेम एवरी डे एक screentime रहे और सिर्फ वन आवर का screentime आप अपने किड को अलाउ करना चाहते हैं, तो screentime करके वन आवर करके आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है फॉर एग्जांपल ऐप्स में allowed apps after time limit, यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक ऐप्स जो हैं अगर आप अलाउ करना चाहते हैं, मे बी कुछ स्टडी से रिलेटेड ऐप्स हैं या जिन जिन ऐप से Kids होमवर्क करते हैं उन ऐप्स को आप एनेबल रखना चाहते हैं टाइम लिमिट के बाद भी, वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। सो सिमिलर वे अगर आप मोर ऐप्स फॉर Kids पे करते हैं, ये आपको बेसिकली गैलेक्सी स्टोर पे जो है लेके जाता है और कुछ ऑप्शंस देता है, को कुछ अगर आप चाहें तो ऐप्स इसमें से भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपने Kids के लिए। एंड बैक uh, करते हैं और सॉरी uh, यहाँ पे टाइम अप दिखा रहा है तो मुझे थोड़ा सा इसमें टाइम एक्सटेंड करना पड़ेगा सो that हम अपना डेमो कंटिन्यू कर सके। So let's say 25 minutes I extended. Okay, so ये जो दो ऐप्स हमने ऐड की थी ये Kids को एज अ गिफ्ट आइकॉन आपको बनी हुई ये जो है आपके किड को दिखेंगी जब वो किड मोड एक्सेस करेगा। सो फॉर एग्जांपल इसको क्लिक करते हैं तो उसको रिवील होगी यूट्यूब Kids और ये my talking Tom two some sound effects के साथ ये यहाँ पे अपीयर होगी। चलिए और ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हैं। सो parental controls का ऑप्शन हमने देखा, अब नेक्स्ट ऑप्शन है add and edit app. So this is the same option जिसको यूज करके अभी हमने ऐप्स को uh, जो दो ऐप्स ऐड की हैं वो करी है। अगर कोई इनमें से कोई ऑप्शंस या कोई ऐप्स हम जो है वो हटाना भी चाहते हैं तो हम सिंपली फॉर एग्जांपल अगर मैं ये खान अकेडमी की ऐप है इसको हटाना चाहता हूँ तो मैं इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर डिलीट क्लिक कर सकता हूँ और वो डिलीट हो जाएगी यहाँ से। अगेन चेंजेस को एक बार सेव करेंगे तो वो सेव हो जाएंगे। और more apps for kids again ये जो है गैलेक्सी स्टोर पे लेके जाता है हमें, जहाँ पे कि आप एडिशनल ऐप्स इंस्टॉल कर सकते हैं। सेटिंग्स में जाके आप अगेन पासवर्ड एंटर करके कुछ सेटिंग्स जो है, फॉर एग्जांपल अगर आपको Samsung Kids Mode का पिन चेंज करना है या लॉक टाइप चेंज करना है, स्टोरेज लोकेशन आपको अगर आपके डिवाइस में एसडी कार्ड सपोर्टेड है तो कहाँ पे डेटा स्टोर करना है, इंटरनल स्टोरेज है, एसडी कार्ड, वो सब ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आपको कंप्लीटली रीसेट करना है kids mode, like for example आप सारी सेटिंग्स को वाइप करना चाहते हैं, जितनी भी ऐप्स है फ्रेश स्टार्ट करना चाहते हैं Kids Mode को, तो आप रीसेट कर सकते हैं। और यहाँ से Kids Mode का शॉर्टकट्स ऐप स्क्रीन पर, जो कि जैसे कि हमने अपने टैब के होम स्क्रीन पे ऐड किया हुआ है, उसको ऐड करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन देता है। सो ये था हमारा एक short overview demo of kids mode, और यही ऑप्शंस जो हैं सारे यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर ये इजीली एक्सेसिबल मिल जाएंगे। और Kids Mode को एग्जिट करने के लिए आप बैक दबा के पासवर्ड एंटर करके जो है आप Kids Mode से एग्जिट कर देंगे। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और हेल्पफुल लगा होगा। और अगर आप अभी तक हमारे साथ बने हुए हैं तो प्लीज़ कंसिडर कीजिए कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें सो that आप ऐसे और भी हेल्पफुल वीडियोस को आगे भी एक्सेस कर सकें। सो, आपके कुछ कमेंट्स हैं इस वीडियो के बारे में तो हमें हमें नीचे Comment सेक्शन में ज़रूर बताएं और मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you.